हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। आप सभी को मेरी प्यार भरी राधे राधे। तो फ्रेंड्स, आज फिर से मैं आप सभी के लिए ओरिजिनल Oswal Company की तीन प्लाई तीन तार वाली ऊन लेकर आई हूँ। अगर आप मेरे साथ चैनल पर न्यू जुड़े हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लीजिए। उसके बाद ये जो स्क्रीन पे नीचे नंबर चल रहा है ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इसे आप Sushma Kuhar के नाम से अपने फ़ोन में सेव कर लीजिए। वीडियो से आपको जो भी कलर पसंद आए उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इस व्हाट्सअप नंबर पर मुझे भेज दीजिए। कलर मैं आपको दिखाऊंगी तो साथ के साथ मैं आपको शेड नंबर बोल के बताऊंगी, तो शेड नंबर आपने ज़रूर नोट करना है। जो भी कलर का स्क्रीनशॉट लो उसकी शेड नंबर साथ में आपको लिख कर भेजनी है। कितने ग्राम ऊन लेनी है ये भी आपको लिख के भेजना है। पेमेंट आपको पहले करनी होगी, PhonePe, Google Pay, net banking, Paytm, जो भी सुविधा आपके पास हो सब तरह से पेमेंट हो जाएगी। पेमेंट करने के बाद यहाँ से आपके पार्सल को आपके एड्रेस पर कोरियर किया जाएगा। एड्रेस आपका एकदम कंप्लीट होना चाहिए। आप पूरे भारत में कहीं पर भी रहते हो, गांव हो, शहर हो, कस्बा हो, आप कहीं से भी हो, वहीं से आप ऑर्डर कीजिए, पार्सल आपके घर पर आ जाएगा। अब आती है शिपिंग चार्ज की बारी। तो देखिए, अगर आप ऊन में, मेरे पास ओसवाल, वर्धमान सभी कंपनी की मेरे पास ऊन है, दोनों में बहुत अच्छी अच्छी क्वालिटी है, कोई भी ऊन आप मिक्स करके ले सकते हो। तो एक केजी या एक केजी से ज़्यादा ऊन लेने पर आपका शिपिंग फ्री होगा, फ्री शिपिंग में पार्सल आपके घर पर आएगा। लेकिन अगर आप लेते हो 500 ग्राम से लेकर एक केजी से कम यानी 900 ग्राम तक ऊन, तो आपको पचास रुपये एक्स्ट्रा शिपिंग चार्ज पे करना होगा। अब आपकी अपनी चॉइस है कि आपको 500 ग्राम लेनी है, 600 ग्राम लेनी है या एक केजी लेनी है, दोनों तरह से मैंने बता दिया है। अब देखिए, मेरी तरफ से आप एक केजी में 10 कलर मिक्स करके ले सकते हो, क्योंकि एक बॉल 100 ग्राम का होता है। ये देखिए, इस तरह से एक बॉल है, एक बॉल 100 ग्राम का। ये जो लेबल है ये भी दो ढाई ग्राम का होता है, ये अलग होता है, ये ओनली ऊन जो है ये 100 ग्राम है। तो एक बॉल 100 ग्राम का है, तो आप कलर मिक्स करके ले सकते हो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। आपको देखना कि आप स्वेटर, जैकेट, कैप जो भी बनाते हो उसमें आपकी ऊन कम ना पड़े। एक बार में पूरी मात्रा में ऊन लेके रखना, कलर ख़त्म हो जाए और बीच में आपका स्वेटर अधूरा रह जाए तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। दूसरी बार स्टॉक आने में थोड़ा टाइम लगता है, ऐसा नहीं होता कि स्टॉक बहुत जल्दी आ जाता, टाइम लगता है स्टॉक आने में। तो एक बार में पूरी मात्रा में ऊन लें, कलर मिक्स करके आप ले सकते हो। एक बॉल है 100 ग्राम का, एक बॉल अस्सी रुपये का, जो कि मैंने यहाँ कोने में रेट डाल दिया है, अस्सी रुपये का 100 ग्राम। तो आप देख लीजिएगा आपको कितनी ऊन लेनी है। अब मैं आपको इस वीडियो में ये तीन प्लाई तीन तार वाली ऊन है, इसके दस कलर दिखाऊंगी। तो जो न्यू जुड़े हैं उनको तीन तार वाली में थोड़ा सा ये होता है कि कैसी होती है तीन प्लाई। ये देखो, ये है तीन प्लाई तीन तार वाली, तीन धागे अलग अलग बने होते हैं। देखने में आपको लगेगा बहुत पतली ऊन है, बट ये पतली नहीं है। इसमें आपकी जो सिलाई चलेगी वो नौ नंबर की लगती है। अगर आप बना रहे हो जेंट्स स्वेटर तो जेंट्स स्वेटर में बॉर्डर दस नंबर से और ऊपर नौ नंबर की सिलाई लगाइए। जेंट्स के अलावा जब आप लेडीज़ कार्डिगन जैकेट बनाते हो, कैप बनाते हो, कुछ भी बनाते हो, उसमें आप नौ नंबर की सिलाई लगाइए। जुराब बना रहे हो तो जुराब आप दस नंबर से बनाइए। बेबी सेट वगैरह नौ नंबर से बनाइए। तो ये हो गई है सारी जानकारी। तो चलिए अब मैं आपको सुंदर सुंदर से दस कलर शेड नंबर साथ में बताती जाऊँगी। तो ये है डार्क पिंक कलर। जैसा कलर आप देख रहे हो सेम प्रॉपर कलर मिलेगा, कोई चेंज नहीं आएगा कलर में। और शेड नंबर है सात। अगर आपको ये कलर पसंद हो तो आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए और इस व्हाट्सअप नंबर पर मुझे भेज दीजिए। आपको कितने ग्राम, यानी 100 ग्राम का एक बॉल है 200 ग्राम 400 ग्राम 500 ग्राम, एक कलर में जितनी लेनी हो वो लिख कर भेजिएगा कि मुझे इस कलर की इतनी ऊन लेनी है। तो ये है शेड नंबर सात, आप नोट कर लीजिएगा। शेड नंबर सात, एक कलर हो गया। अब देखिए मैं आपको सुंदर सा दूसरा कलर दिखाती हूँ, सिल्वर ग्रे। जैसा कलर आप देख रहे हो प्रॉपर कलर आएगा। अगर किसी कलर को कैमरा अच्छे से कैच नहीं कर पाएगा तो मैं आपको बता दूँगी कि इसमें कितना अंतर है। बट ये वाला जो कलर आपका है बिल्कुल same proper silver grey. Shade number है इसकी सोलह। अगर आप जेंट्स स्वेटर बनाने की सोच रहे हो, बहुत प्यारा कलर है, बहुत सुंदर जचता है जेंट्स पर। तो ये है शेड नंबर सोलह, silver grey colour, shade number सोलह। अगर आपको ये कलर पसंद है तो फटाफट इसका स्क्रीनशॉट व्हाट्सएप पर भेजिएगा। दो कलर हो गए। अब मैं आपको तीसरा कलर दिखाती हूँ। ये देखिए, ये थोड़ा डीप जा रहा है, ये इससे लाइट है क्योंकि इसे कैमरा अच्छे से कैच नहीं कर रहा है। ये इससे हल्का सा लाइट आएगा, यहाँ पर थोड़ा सा डार्क दिख रहा है। शेड नंबर है चालीस। बहुत सुंदर कलर है ये, गाजरी कलर है, डार्क गाजरी, बहुत प्यारा, इतना सुंदर कलर है। जब आपके पास आएगा ना तो आप खुद कहोगे कि वाह, ये तो बहुत सुंदर है, बहुत प्यारा, बच्चों पे लेडीज पे बहुत सुंदर लगेगा। शेड नंबर चालीस, शेड नंबर फोर्टी। अगर आप सिलाइयाँ बटन वगैरह लेना चाहते हो तो साथ में आप वो भी ले सकते हो। मेरे पास आपकी तार वाली जो वायर नीडल होती है पोनी कंपनी की, वो मिल जाएगी। नॉर्मल सिलाइयाँ जिनसे हम बुनाई करते हैं वो भी पोनी कंपनी की आपको मेरे पास मिल जाएंगी। आपको जो हुक हैंडल होते हैं वो मिल जाएंगे। आपको स्टिच मार्क जो होते हैं, जो हम मार्कर लगाते हैं, वो भी मिल जाएंगे। सुई स्वेटर सिलने वाली सीजर वगैरह आपको चाहिए, बटन चाहिए कार्डिगन जैकेट के लिए, वो आप साथ में ऊन के मंगवा सकते हो। क्योंकि एक के जी ऊन लेते हो तो वो सारी चीज़ें साथ में फ्री शिपिंग में आ जाएंगी, अलग से लेने पर उनका फिर शिपिंग लगता है। तो ये आप साथ में मंगवा सकते हो। ये हो गया शेड नंबर चालीस, तीन कलर। अब देखिए मैं आपको चौथा कलर दिखाती हूँ। चेरी मेहरून कलर है, ये बहुत प्यारा है, चेरी कलर है, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। आप इसे मंगाइए, इतना प्यारा लगेगा जेंट्स पे, लेडीज़ पे, बच्चों पे, सभी पे ये कलर जचता है। और शेड नंबर है forty six, cherry maroon colour है ये, बहुत प्यारा है। जब आपके पास ये कलर आएगा ना तो बहुत सुंदर है। शेड नंबर फोर्टी सिक्स, ठीक है जी, चार कलर हो गए। अब मैं आपको पांचवा कलर दिखाती हूँ, हल्दी कलर। देखो, ये बच्चों के लिए बहुत सुंदर कलर है और शेड नंबर है इसकी छः, हल्दी कलर। ये छोटे बच्चों पर बहुत सुंदर जचता है। शेड नंबर छः, हल्दी कलर। जैसे आपको पूरा बेबी सेट बनाना है ओपन बटन वाला तो पूरा नौ नंबर से बना लीजिएगा, बहुत सॉफ्ट बनेगा, इस ऊन पे रुआ नहीं आएगा, कलर फेड नहीं होगा, बनाया हुआ प्रोजेक्ट आपका श्रिंक नहीं होगा और गर्म तो बहुत ज़्यादा है, इतनी सॉफ्ट है कि ये वाली स्वेटर का जब बना हुआ इस ऊन से स्वेटर पहनते हैं ना, दूसरा शरीर में अच्छा भी नहीं लगता, इतनी मुलायम है ये। तो ये है आपका शेड नंबर छः। तो पाँच कलर हो गए। अब मैं आपको छठा कलर दिखाती हूँ, रेडिश ब्राउन। जैसा आप देख रहे हो प्रॉपर कलर आएगा, रेडिश ब्राउन कलर है और शेड नंबर है थर्टी वन यानी इकतीस। शेड नंबर इकतीस, थर्टी वन। अगर आप ये कलर लेना चाहते हो यंग लड़कियों के लिए, यंग बॉयज़ पर इतना प्यारा लगेगा, बहुत सुंदर कलर है। आप देखिएगा बच्चों पर इतना प्यारा जचता है। एक कलर में बनाइए, दो कलर में बनाइए। अगर इसमें आप सेकंड कलर मिक्स करना चाहते हो, cream colour, butter cream colour, white colour, ये इसमें बहुत सुंदर जचेंगे कलर। स्किन कलर हो गया, इस तरह के कलर। तो शेड नंबर इकतीस, थर्टी वन, शेड नंबर इकतीस। तो ये मैंने आपको छः कलर दिखा दिए। अब आ गया सातवां कलर। देखो ये है off white, off white colour है, शेड नंबर ग्यारह। शेड नंबर आप ज़रूर लिखना, क्योंकि शेड नंबर लिखे बिना कलर मिक्स हो जाते हैं, मैच हो जाते हैं। कुछ कलरों के जो है होते हैं, मिलते जुलते होते हैं। तो ये है आपका शेड नंबर ग्यारह, शेड नंबर ग्यारह, क्रीम कलर। तो ये हो गए आपके सात कलर। अब मैं आपको आठवां कलर दिखाती हूँ। ये देखिए रॉयल ब्लू कलर, बहुत ही प्यारा सा कलर है, बहुत सुंदर है रॉयल ब्लू कलर, बहुत सुंदर कलर है रॉयल ब्लू। अगर आपको ये कलर पसंद है तो आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। और इसकी जो शेड नंबर है वो है थर्टी यानी तीस, शेड नंबर थर्टी यानी तीस, रॉयल ब्लू कलर। ये हो गए आपके आठ कलर। अब मैं आपको नौवां कलर दिखाती हूँ, बेबी पिंक कलर। देखिए कितना प्यारा है, जो स्टार्टिंग होती है ना पिंक कलर की, वो कलर है ये बेबी पिंक कलर, बहुत प्यारा। शेड नंबर चार, जो फर्स्ट नंबर पे दिखाया था वो था डार्क पिंक, ये है लाइट पिंक। तो पिंक की मैंने दोनों टोन आपको दिखाई है, जो आपको पसंद हो वो लीजिएगा। शेड नंबर चार, अगर आपको ये कलर पसंद हो, छोटे बच्चों पर ये बहुत जचेगा। आप अपने लिए जैकेट बनाइए, बहुत सुंदर लगेगी। मैंने अपने लिए भी बनाई हुई शेड नंबर चार से हाफ बाजू की जैकेट, बहुत सुंदर लगती है। ये हो गए हैं आपके नौ कलर। अब मैं आपको दसवां कलर दिखाती हूँ। ये देखिए, जैसा आप देख पा रहे हो प्रॉपर कलर आएगा, बिल्कुल इतना देखिए सुंदर कितना है ये कलर, देखो बहुत सुंदर है।
और इसकी जो शेड नंबर है वो है फोर्टी थ्री यानी तैतालीस। शेड नंबर फोर्टी थ्री और कलर आपके सामने है, आप देख सकते हो बहुत प्यारा है। अगर आपको ये कलर पसंद हो तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर मुझे इस व्हाट्सएप नंबर पर भेज दीजिए और साथ में आपको ये ज़रूर लिखना है कि इस कलर की आपको कितने ग्राम ऊन लेनी है। एक के जी या एक के जी से ज़्यादा लेने पर शिपिंग आपकी फ्री हो जाएगी। तो बहनों, आज की इस वीडियो में मैंने आप सबको दस कलर दिखाए हैं और इससे पहले भी मैंने दो वीडियो डाली हुई हैं, दस दस कलर उनमें दिखाए हैं। तो अभी और भी कलर इसमें बाकी हैं क्योंकि तीन प्लाई तीन तार वाली में ढेरों कलर आते हैं तो दस दस करके मैं सारी वीडियो डाल दूँगी। आप चैनल पर बने रहिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, प्यार भरी राधे राधे। आप सब खुश रहिए, अपना अपना ध्यान रखिए।